रैंडम क्वेश्चन सीरीज में आपका स्वागत है। इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन moving pulley problem पर आधारित है, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन ये है, यदि ये स्ट्रिंग है और ये pulley है, moving pulley है, यदि इस pulley का जो है स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड है तो इस कनेक्टेड दिस ब्लॉक का वेलोसिटी कितना होगा। ये बिल्कुल 10 सेकंड का क्वेश्चन है, कैसे बनेगा ध्यान से देखिए। ये स्ट्रिंग का वेलोसिटी क्या होगा, क्योंकि ये जो स्ट्रिंग है ये जो है कनेक्टेड है या फिक्स है, तो इसका वेलोसिटी कितना हो गया, जीरो, ठीक है। तो मान लेते हैं कि इस ब्लॉक का वेलोसिटी जो है इधर भी है, तो कॉन्सेप्ट है इसका वेलोसिटी प्लस इसका velocity divide by two should be equal to velocity of this moving pulley, यानी 10 मीटर पर सेकेंड। यहाँ से भी इक्वल टू आ जाता है 20 मीटर पर सेकेंड। तो ये कैसे बना, ये कॉन्सेप्ट किस पे आधारित है, इसको समझने के लिए देखिए, मान लेते हैं कि एक pulley है, एक इधर स्ट्रिंग है, एक इधर स्ट्रिंग है और एक यहाँ से एक ब्लॉक जुड़ा हुआ है, मान लेते हैं मास। जिस प्रकार यहाँ का टेंशन प्लस यहाँ का टेंशन, ये दोनों टेंशन मिलके यहाँ का टेंशन हो जाता है टू इंटू टी, यानी यहाँ का टेंशन प्लस यहाँ का टेंशन इक्वल टू हो जाता है टू टाइम्स टेंशन टी। उसी प्रकार मान लेते हैं यहाँ की वेलोसिटी वी वन है और यहाँ की वेलोसिटी वी टू है, और मान लेते हैं यहाँ की वेलोसिटी वी डैश है, यानी इस moving pulley की वेलोसिटी क्या है, इस, इसका वेलोसिटी मान लेते हैं वी डैश। तो यहाँ का वेलोसिटी वी वन प्लस यहाँ का velocity V two should be equal to two times V dash, और यहाँ से वी डैश आ जाता है V one plus V two by two. Again यदि मान लेते हैं कि इसका वैल्यू, इसका जो एक्सेलरेशन ए वन इधर है और इसका एक्सेलरेशन ए टू इधर है और इसका जो एक्सेलरेशन मान लेते हैं ए डैश, तो सिमिलरली इक्वेशन बनता है इसका एक्सेलरेशन ए वन प्लस इसका acceleration A two equal to two times A dash, और यहाँ से ए डैश आ जाता है A one plus A two by two.